अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। जैसे कि आप जानती हैं कि हम डाल्टन का एक आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं जो उन्होंने 2013 में लिखा था, और आज हम उस आर्टिकल में से जो इम्पोर्टेंट पार्ट उठा रहे हैं वो है remixing illustration and speech thought balloon. अब रीमिक्सिंग का जो आइडिया है वो तो आप सब जानते ही होंगे। हमारे जो पॉपुलर कल्चर है उसमें हम बहुत से रीमिक्सेस ऑलरेडी देखते हैं। अब किस किस्म के रीमिक्सेस हमारे सामने मौजूद हैं, हम पैरोडीज़ और वीडियोस देखते हैं जिसके अंदर हम आ, दो या तीन किस्म के टेक्स्ट को जो है मिक्सअप कर लेते हैं, और मीम्स आप देखते हैं उसके अंदर हमारे पास रीमिक्सेस मौजूद होती हैं। हम साउंड को और पिक्चर्स को मिक्स करके एक डिफरेंट किस्म की वीडियोस बना लेते हैं, वो रीमिक्सेस मौजूद होती हैं। हम गाने सुन रहे होते हैं, हम रैप सुन रहे होते हैं, उसके अंदर हमारे पास इंस्ट्रूमेंटल रीमिक्सेस मौजूद होती हैं, या पुराने गाने को हम रीमिक्स करके एक नए तरीके से रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। तो हमारे पास डिफरेंट किस्म के रीमिक्सेस जो हैं ऑलरेडी अवेलेबल है, और हमारे स्टूडेंट्स और हम तमाम लोग, हमारी पूरी जनरेशन जानती है कि रीमिक्स क्या होता है। उसके अलावा जब हम आर्ट में देखते हैं आ, या हम आर्किटेक्चर में देखते हैं, पेंटिंग्स में देखते हैं, तो हम डिफरेंट ट्रेंड्स देखते हैं। इवन दो कि अगर आप अपनी ड्रेसिंग में देखें, फैशन डिज़ाइनिंग में देखें, तो आपको रीमिक्सेस नज़र आएंगे कि किस तरीके से आर्टिस्ट पुराने और नई चीज़ को रीमिक्स करते हैं, वेस्टर्न और ईस्टर्न को मिलाते हैं, ट्रेडिशनल और मॉडर्न को मिलाते हैं। तो ये रीमिक्सेस जो है कोई बहुत ही मुश्किल आइडिया नहीं है, it is a very simple idea जिससे हम सब गो थ्रू हो रहे हैं, विजुअली इसको एंजॉय कर रहे हैं। अब रीमिक्स किस चीज़ की है, स्पीच और Thought Balloons की, वो भी जब आप कहानी पढ़ रहे हैं, और आपको पता ही है कि जो कहानी आ, हम डिस्कस कर रहे हैं डाल्टन की, वो है lion and the mouse. So Noble और लैंकशर ने 2008 में एक आइडिया प्रेजेंट किया था, और वो ये आइडिया था कि वो शदीद किस्म से इस चीज़ की फेवर में थे कि जिस तरीके से तमाम डिफरेंट डिसिप्लिन के अंदर रीमिक्सेस हो रही हैं, हमारे लिटरेचर के अंदर और हमारे टेक्स्ट और कॉम्प्रिहेंशन के अंदर भी रीमिक्सेस होनी चाहिए। रीमिक्सेस जो हैं वो वैल्यूएबल है। और सबसे बड़ी बात यह कि वो आपकी अटेंशन कैच करती हैं, वो इंटरेस्टिंग है, वो न्यू हैं, वो मॉडर्न हैं, वो फैशनेबल हैं, और वो एक बहुत अहम तरीके से एक बहुत अहम बात को कम्युनिकेट कर सकती हैं बहुत बेहतर तरीके से। आ, जो शायद सिर्फ एक मोडेलिटी जो है अगर हम उसके थ्रू अपनी कहानी को बताते हैं तो वो वो बहुत सी चीज़ें कम्युनिकेट या कन्वे नहीं कर पाती। जब हम उसे रीमिक्स कर देते हैं Illustration से, उसको रीमिक्स कर देते हैं साउंड से, उसको रीमिक्स कर देते हैं स्टूडेंट के कमेंट से, उसको रीमिक्स कर देते हैं स्टूडेंट के बलून और एक्सप्रेशन से, और स्टूडेंट जब खुद ढूंढ के लाते हैं और तस्वीरें और वीडियोस और ऑडियोज़ ताकि वो बता सकें कि ये ऑथर क्या कहना चाह रहा है और वो क्या समझ रहे हैं, तो डेफिनेटली ये तमाम चीज़ें क्या कहलाती हैं, रीमिक्सिंग कहलाती हैं, remixing of speech and thought.
आप किस में? जब वो कहानी पढ़ रहे हैं। तो क्यों ना इतना इंटरेस्टिंग फिनोमेना हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में भी इस्तेमाल करें और इसको हम रीमिक्स करें कहानियों के साथ। अब कहानियों के साथ हम क्या कैसे रीमिक्स कर सकते हैं? स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका रीमिक्स करने का क्या है कि आप बच्चों को डेफिनेटली हाइपर लिंक्स बनवा के दें। आप जब आप कहानी को अपने पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पे ला रहे हैं तो उसके अंदर ऐसे गैजेट्स को इस्तेमाल करें जिस पे बच्चे जाके अपना एक्सप्रेशन इंसर्ट कर सकें और डिस्कशन कर सकें और दूसरों के जो एक्सप्रेशन और व्यू पॉइंट्स हैं उनको समझ सकें। अब बच्चे जब अपने व्यू पॉइंट में ऑथर की बात को बताते हैं तो उससे हमें ये समझ आता है कि बच्चों को पढ़ के समझ क्या आई। जब उन्होंने पहली दफ़ा पढ़ा तो क्या समझ आई, जब उन्होंने दूसरी दफ़ा पढ़ा तो क्या समझ आई, और जब वो एक दूसरे के कमेंट्स पढ़ रहे हैं तो उनकी समझ कैसे डिफरेंट होती जा रही है, आ, कि ऑथर क्या बताना चाह रहा है, वो कैसे डीप इनटू जाते जा रहे हैं। रीमिक्सिंग जो है वो Illustration की एक्टिविटी से भी शुरू हो सकती है, जिसके अंदर स्टूडेंट्स जो हैं वो आ, इस चीज़ के ऊपर भी कमेंट्स कर सकते हैं, इस चीज़ को भी स्टडी कर सकते हैं हाइपरलिंक्स के अंदर कि जो ऑथर ने कहानी लिखी है और जो इलस्ट्रेटर ने उसके साथ तस्वीर बनाई है उन दोनों में कितनी मैचिंग है, वो दोनों कितनी एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट कर रही हैं, या किस तरीके से इलस्ट्रेटर जो है वो और ऑथर के पॉइंट ऑफ व्यू को समझ पा रहा है। सो इंटरेस्टिंग किस्म के जो कमेंट्स हैं स्टूडेंट की तरफ से आ जाते हैं। डेल्टन ने अपनी 2013 की इस स्टडी के अंदर दो हाइपर लिंक स्लाइड्स जो हैं वो शेयर की थी। आ, एक स्लाइड के अंदर स्टूडेंट्स ने कुछ कहना था, दूसरे स्लाइड के अंदर स्टूडेंट ने कुछ सोचना था। क्या किया जनाब? आ, पहली जो आपकी एक्टिविटी थी जिसके अंदर स्टूडेंट ने अपने कमेंट्स करने थे आ, वो ये करने थे कि उन्होंने पहले तो टेक्स्ट को अच्छी तरीके से पढ़ना था, इमेज को देखना था और इमेज को देखने के बाद ये बताना था कि जो दोनों जानवर उसके अंदर मौजूद हैं आ, उनके क्या इमोशंस हैं, उनकी क्या सोच है। सो, उसके बाद आ, उन्होंने जो भी वहाँ पे थॉट बबल्स थे उसके अंदर वो एक्सप्रेशंस लिखने थे। जो सेकंड हाइपर लिंक था, जो स्पीच बलून था आ, जिसके अंदर माउस अपीयर होता है, चूहा अपीयर होता है, तो उसके अंदर स्टूडेंट्स ने अपनी रिकॉर्डिंग करवानी थी। और रिकॉर्डिंग करने में क्या था कि उन्होंने अपनी आवाज़ में वो डायलॉग्स बोलने थे जो चूहे ने आ, बोले होंगे उस कहानी के अंदर, और एक्सप्रेशंस के साथ बोलने थे और बताना था कि वो चूहा ऐसे क्यों कह रहा था, या उसकी आवाज़ टिमिड थी तो वो कैसी थी, अगर उसकी आवाज़ लाउड थी तो वो कैसे थी, और अगर उसकी आवाज़ डरी हुई थी तो वो कैसे थी। तो ये इंटरेस्टिंग किस्म की विजुअल्स जो हैं इसको इस्तेमाल करते हुए स्टूडेंट्स ने अपनी ऑडियोज़ भी बनाई और फिर इसको विजुअल के साथ रीमिक्स किया और रीमिक्स करके अपने कमेंट्स दिए।